हाय welcome friends, आप सभी का स्वागत है आज के मेरे इस नई वीडियो में। आज का वीडियो है refrigerator कैटेगरी से। आज हम बात करेंगे siemens के free standing fridge and freezer के बारे में। ये दो अलग अलग प्रोडक्ट हैं जिनको आप साथ में भी परचेज करके साथ में यूज़ करके आप इसको as a side by side की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास freezer का यूज़ नहीं है तो आप दो refrigerator को परचेज करके उनको लेफ्ट एंड राइट रख के एक का डोर को रिवर्स करके आप उसको as a side by side भी बना सकते हो, या वाइस वर्सा आप दो freezer को परचेज करके आप बड़ा freezer भी बना सकते हो। तो अपने हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। अभी तक इस तरीके का जो कस्टमाइजेशन है वो सिर्फ बिल्ट इन अप्लायंस के अंदर मिलता था, मतलब जो बिल्ट इन refrigerator आते हैं siemens के, उनके अंदर आपको एक कस्टमाइजेशन का फीचर मिलता था। बट अभी क्या फ्री स्टैंडिंग refrigerator के अंदर भी आपको ये कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो कैसा ये refrigerator है, कैसा ये refrigerator दिखता है, क्या इसके फीचर्स हैं, ये सब चीज़ें मैं आपको अपने इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात करते हैं siemens के इस refrigerator के ओवरव्यू के बारे में। I Q five hundred series का ये मॉडल है फ्री स्टैंडिंग कैटेगरी का। इसके अगर मैं फिनिशिंग की बात करूं तो ब्लैक स्टेनलेस स्टील फिनिशिंग के साथ आपको ये मॉडल देखने को मिलेगा। तो लुक वाइज काफ़ी प्रीमियम लगता है, काफ़ी सुपीरियर लगता है आपको देखने में। इस refrigerator का मैं ग्रॉस कैपेसिटी की बात करूं तो तीन सौ अड़तालीस लीटर का इसका ग्रॉस कैपेसिटी है। एंड इसके मॉडल नंबर की बात करें तो K S thirty six V A X thirty I इसका मॉडल नंबर है। एंड इस प्रोडक्ट का जो एम आर पी है one lakh seventy one thousand two ninety का है। बाकी बेस्ट प्राइसिंग के लिए आप siemens के स्टोर को विजिट कर सकते हैं, जहां पर जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं। The next हम बात करते हैं इस फ्रिज के साथ लगने वाले freezer की। तो I Q five hundred series का ये भी मॉडल है फ्री स्टैंडिंग कैटेगरी से। एंड इसका फिनिश भी आपको ब्लैक स्टेनलेस स्टील लुक के साथ देखने को मिलेगा। एंड इस freezer का जो ग्रॉस कैपेसिटी है वो दो सौ पचपन लीटर का है। इसके मॉडल नंबर की बात करें तो G S thirty six N A X thirty I इसका मॉडल नंबर है। एंड इस freezer की जो एम आर पी है वो one lakh seventy one thousand two ninety का है। तो साथ में ये दोनों फ्रिज एंड freezer कुछ इस तरीके से आपको लगता है, तो एकदम साइड बाय साइड का लुक आपको देखने को मिलता है इन दोनों को साथ में लगाने के बाद। तो एक बार इस refrigerator वाले मॉडल को हम लोग अंदर से खोल के एक बार इसका इंटीरियर भी चेकआउट कर लेते हैं कि अंदर इसमें क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। इस फ्रिज के डोर पे आपको इसका डोर ट्रे देखने को मिलेगा, जिसमें टॉप साइड में आपको फ्लैप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ दो लार्ज ट्रे एंड दो स्मॉल डोर ट्रे आपको इसमें देखने को मिलेगी। इस फ्रिज के डोर के अंदर आपको टॉप साइड में इसका इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल पैनल देखने को मिलता है, जिसमें आप refrigerator का सेटिंग्स वगैरह आप इसमें इजीली यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। एंड टॉप साइड पे आपको इस फ्रिज का energy efficient L E D light देखने को मिलेगी, तो विजिबिलिटी भी काफ़ी अच्छा रहता है inside the refrigerator. Eye sensory का फीचर आपको siemens के इस फ्रिज के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें different different high quality sensor की हेल्प से वो इंश्योर करते हैं कि जो refrigerator के अंदर आपको कूलिंग मिले वो एकदम बेस्ट मिले और यूनिफॉर्म मिले। एंड फ्रेशनेस का लेवल भी आपको सबसे बेस्ट आपको इस refrigerator के अंदर देखने को मिल जाता है।
एंड refrigerator के अंदर आपको वाइन बॉटल रैक का सपोर्ट भी देखने को मिलता है, तो इसमें प्रॉपर तरीके से अपना बॉटल्स वगैरह भी आप इसमें इजीली रख सकते हैं। And total seven number of shelves आपको इस फ्रिज के अंदर देखने को मिलेंगे, जिसमें से चार का आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं अपने नीड के अकॉर्डिंगली। फ्रिज के बॉटम साइड पे आपको इसका एक हाइपर फ्रेश प्लस ड्रॉर देखने को मिलेगा, जिसमें ह्यूमिडिटी कंट्रोल का फीचर आपको देखने को मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप अपने फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का जो फ्रेशनेस है वो लॉन्गर टाइम तक रख सकते हैं। इसी के साथ वन वेजिटेबल कंटेनर आपको देखने को मिलेगा, जिसमें टेलीस्कोपिक रेल्स का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, तो इसको एक्सेस करना, इसको यूज़ करना काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है। एंड ये कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन डेटा है इस फ्रिज का, जिसके अंदर आप इसका डायमेंशंस को चेकआउट कर सकते हो। एनर्जी एफिशिएंट रेटिंग इसका ए प्लस प्लस का है एंड एनुअल पावर कंजम्पशन जो इसका one one two kilowatt hour का है। नाइन्टी what का कनेक्शन रेटिंग आपको इस फ्रिज का देखने को मिलेगा। एंड इसका ग्रॉस कैपेसिटी है थ्री फोर्टी एट लीटर, जो कि इसका नेट कैपेसिटी है थ्री फोर्टी सिक्स लीटर का। एंड टोटल नेट वेट आपको इस फ्रिज का sixty six point one K G का देखने को मिलेगा। Then next हम बात करते हैं इसके फ्रीज़र वाले मॉडल के इंटीरियर की। तो अंदर से ये फ्रीज़र आपको कैसा दिखता है, आइए देखते हैं। फ्रीज़र के डोर के अंदर टॉप साइड में आपको इसका इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल पैनल देखने को मिलेगा, तो फ्रीज़र के पूरे टेम्परेचर की सेटिंग आप इसके इजीली यहाँ से कर सकते हैं। Total three safety glass shelves आपको इसके फ्रीज़र के अंदर देखने को मिल जाते हैं, तो प्रॉपर तरीके से अपना जो भी फ्रोज़न फूड है आप इनके सेल्फ्स के ऊपर आप इजीली प्लेस कर सकते हैं। टोटल चार ड्रॉर आपको इसके फ्रीज़र सेक्शन के अंदर देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक ड्रॉर के अंदर आपको ऑटोमेटिक आइस मेकर का फीचर देखने को मिलेगा, तो प्रॉपर तरीके से आइस की क्यूब्स को आप इसमें ईजिली ले सकते हैं। इस फ्रीज़र के फ्रीजिंग कैपेसिटी की बात करें तो twenty K G ice पर ट्वेंटी फोर आवर के अंदर इसका है, तो हर चौबीस घंटे में ये बीस किलो तक का आइस को यहाँ पर मेक कर सकता है। एंड इन फोर ड्रॉर में से ही जो इसके दो ड्रॉर्स हैं वो काफ़ी बड़े बिग बॉक्सेस के रूप में आपको देखने को मिलते हैं, तो अच्छा अमाउंट ऑफ स्पेस आपको इन दो बॉक्सेस के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें अपने बड़े से बड़ा फ्रोज़न फूड भी आप इसमें ईजिली स्टोर कर सकते हैं। Then last में बात करते हैं इस फ्रीज़र के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन डेटा की। डायमेंशंस आपको ये देखने को मिलती है इस फ्रीज़र की। एनर्जी एफिशिएंट इसमें आपको ए प्लस प्लस देखने को मिलेगी। Two thirty seven kilowatt hour का पर एनम का इसका एनर्जी कंजम्पशन है। फोर्टी टू डेसिबल नॉइस इसके अंदर देखने को मिलेगा। कनेक्शन रेटिंग नाइन्टी what का and gross capacity two fifty five litre है, net capacity two forty two litre का इसका देखने को मिलेगा। एंड इस फ्रीजर की मैं नेट वेट की बात करूं तो seventy four point two K G का नेट वेट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। वन ईयर का comprehensive warranty and ten year का कंप्रेसर वारंटी आपको इस फ्रिज एंड freezer के अंदर देखने को मिल जाता है।